थपड़ बाज इंस्पेक्टर का वीडियो वारल बागपत के थाना बिनौली में मारा पीडित को थपड एसपी ने इंस्पेक्टर को किया लाइन हाजर यूपी में पहले ही कानून व्यवस्था खुलेकर आलूचनाओं का सामना कर रही उत्रप्रदेश पुलिस का एक बेरहम चेहरा सामने आया है दरसल पश्चमी यूपी के बागपत जिले में एक पुलिस वाले ने थाने में शिकायत लेकर आये एक यूवक को थपड मार दिया और उसे थाने से भी भगा दिया इस घटना का वीडियो भी सामनी आया है जो सोशल मीडिया पर तेजी से बारल हो रहा है जानकारी के मताब एक पुलिस लाइन से जुड़े बिनौली थाने के इंस्पेक्टर ने जिस व्यक्ती को थपड मारा है वो अपनी बेटी के लापता होनी के शिकायत लेकर थाने में आया था लेकिन इंस्पेक्टर विर्जा राम ने शिकायत दर्ज करनी की बजाए उस यूवक को थपन मार कर थानी से भगा दिया गटना का वीडियो वारल होनी के बाद एसपी ने उस थानिदार को लाइन हाजिर किया है और उसके खिलाफ विभागी कारिवाई की तेयारी है इस मामले में भागपत के एसपी की और से बयान जारी कर कहा गया है कि सोशल मीडिया पर जो वीडियो वारल हो रहा है वो कल्च श्याम का है ग्रामिनों से सूचना मिली थी कि बिनौली पीएस इंस्पेक्टर ने पीडित परिवार जो गुमशुद की दर्ज कराने के लिए थाने गए थे उसी के साथ बच्छ लुकी की इस मामले में सियो सिटी को जाच के आदेश दे दिये गए हैं विभागिये कारवाई शुरू हो गई है विरल पोर्ट यू वीडिया निउस